आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें बताना है कि जिराफ की लॉन्ग नेक में कितनी बोन्स हमें मिलेंगी। जिराफ की जब हम बात करते हैं तो ये अफ्रीका में मिलने वाला एक तरह का मैमल है। टेरेस्ट्रियल मैमल्स की जब हम बात करते हैं तो टॉलेस्ट टेरेस्ट्रियल मैमल हम इसको कह सकते हैं। और ये मेनली जो इसकी हाइट है, इसकी लॉन्ग नेक की वजह से ही होती है। और फर्दर र्यूमिनेंट्स के अंदर हम इनको प्लेस करते हैं। और र्यूमिनेंट्स में भी सबसे बड़े साइज़ का लार्जेस्ट एनिमल जिराफ ही होता है। तो यहाँ पर इसके लॉन्ग नेक की बात हो रही है तो बोन्स जो इसके नेक में एक्सटेंड करेंगी, वो इसके वर्टिब्रल कॉलम में ही होंगी। अब ये एक मैमल है तो वर्टिब्रेट्स के अंदर तो आएगा ही, इसीलिए इसके पास इसकी नोटोकॉर्ड वर्टिब्रल कॉलम में मॉडिफाइड है, यानी बैक बोन जिसको हम कॉमन लैंग्वेज में कहते हैं, वो हमें इसमें मिलेगी। और हमें मालूम है कि इस तरह का जो वर्टिब्रल कॉलम या बैक बोन होता है, वो वर्टिब्रे नाम के छोटे छोटे यूनिट्स के आपस में मिलने से बना हुआ होता है। और वर्टिब्रे भी हमें वर्टिब्रल कॉलम में डिफरेंट टाइप्स के मिल जाते हैं, यानी इनकी पोजीशन के बेसिस पे हम इनको कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। एक होते हैं हमारे पास सर्वाइकल वर्टिब्रे, फिर आ जाते हैं हमारे थोरासिक वर्टिब्रे, इसके बाद में हमारे पास लंबर वर्टिब्रे, और फाइनली जो सबसे नीचे हमें मिलेंगे हमारे वर्टिब्रल कॉलम में वो हो जाते हैं हमारे कॉकिजियल वर्टिब्रे। तो वर्टिब्रल कॉलम में जो नेक रीजन में बोन्स होती हैं या वर्टिब्रे होते हैं, उनको हम सर्वाइकल वर्टिब्रे का नाम देते हैं। फिर थोरासिक मतलब जो थोरेक्स रीजन में या चेस्ट रीजन में होंगी हमारी बैकबोन की वर्टिब्रे, उन्हें कहेंगे। लंबर वर्टिब्रे लोअर बैक में, कमर में जो होंगी उन्हें कहा जाता है। जबकि कॉकिजियल कॉकिक्स वर्ड से बना हुआ है, यानी हमारी टेल बोन जो हमारा डिस्टल रीजन है वर्टिब्रल कॉलम का, उसके वर्टिब्रे को या फाइनल वर्टिब्रे को हम कॉकिजियल वर्टिब्रे कहते हैं। लेकिन क्योंकि जिराफ एक मैमल है तो मैमल्स का ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है कि इनके वर्टिब्रल कॉलम को ऑब्जर्व करेंगे तो इनके नेक रीजन में जो वर्टिब्रे होंगे या सर्वाइकल वर्टिब्रे होंगे उनका नंबर हमेशा कांस्टेंट रहता है। सेवन सर्वाइकल वर्टिब्रे हमें मिलते हैं और इसके हमारे पास बहुत ही कम एक्सेप्शंस होते हैं। सभी मैमल्स में लगभग हमें सेवन सर्वाइकल वर्टिब्रे ही मिलेंगे, सिवाय हमारे सी काउज के जिनको मैनेटी हम कहते हैं, और दूसरा एक्सेप्शन हो जाता है हमारे पास स्लॉथ बेयर। इसके अलावा सभी में हमें सेवन सर्वाइकल वर्टिब्रे मिलेंगे। अब जिराफ की इतनी लॉन्ग नेक है, एक्सेप्शनल मॉर्फोलॉजी है, फिर भी इसमें हमें मैमल्स के कैरेक्टरिस्टिक सेवन नंबर ही मिलेगा सर्वाइकल वर्टिब्रे का। हालांकि वो थोड़े इलोंगेटेड या एक्सपैंडेड होते हैं, हम ऐसा कह सकते हैं, और वर्टिब्रल डिस्क भी प्रेजेंट होती है। यही रीज़न है कि इसका नेक इतना इलोंगेटेड स्ट्रक्चर है। लेकिन सर्वाइकल वर्टिब्रे की बात करें तो ऑप्शन बी सेवन ही सभी मैमल्स की तरह जिराफ में भी हमें मिलेंगे।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।